हाय एवरीवन सो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ नेचर्स की ब्राइटनिंग diamond facial kit और मैं इसकी आप लोगों को यहाँ पर शो कर रही हूँ। इसमें सारे स्टेप बाय स्टेप लिखे हुए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। और सबसे पहला इसमें एक D tan therapy face mask दिया हुआ है। जिनको नहीं पता है उनको मैं बताऊंगी कि किस तरीके से आप इस फेशियल में डिटैन कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने बाउल में इनका जो फर्स्ट स्टेप है यानी कि क्लिनजिंग, वो हम लोगों ने निकाल लिया एक बाउल में और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। आप लोग देख रहे होंगे मैं आपको step by step uncut video दिखाने वाली हूँ यहाँ पर और बहुत अच्छे से समझाने वाली हूँ कि किस तरीके से आपको स्टेप्स को फॉलो करना है। और हमेशा जब भी आप फेशियल करेंगे डिटेन लगाने से पहले, अब इसमें डिटेन ऑलरेडी दिया हुआ है, अगर आप दूसरा डिटेन लगाते हैं तो एक अलग बात है, लेकिन इस, इस वाली diamond facial kit में नेचर्स की डिटेन ऑलरेडी देकर रखा है, तो ये आपके लिए बड़ा इजी हो जाता है करना। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने इस तरीके से बैंड वगैरह लगा लिया है आपके क्लाइंट के ऊपर और स्टार्ट करेंगे अब अपन क्लिनजिंग करना। तो सबसे पहले यहाँ पर फर्स्ट स्टेप था क्लिनजिंग। तो डिटेन करने से पहले या फिर ब्लीच लगाने से पहले जो भी करेंगे सबसे पहला स्टेप होता है क्लिनजिंग। तो यहाँ पर हमने सर्कुलर मोशन में क्लिनजिंग करना स्टार्ट कर दिया। गाइज़ इसका रिज़ल्ट कैसा है ये तो मैं अभी आप लोगों को वीडियो में बताऊंगी ही और आप लोग खुद भी देख लेंगे वीडियो में। और इसका लिंक, इस प्रोडक्ट का लिंक, एक्चुअल जो रियल प्रोडक्ट है ये मैंने कहाँ से लिया, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है, आप भी जाकर सीधे लिंक से ले सकते होंगे अगर आपको लेना है तो। इसके अलावा बहुत सारे लोग you know बोलते हैं कि notes चाहिए, तो notes का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, एक बार आप ज़रूर जाके चेक कर लीजिएगा। सो यहाँ पर हमने स्टार्ट करी है क्लिनजिंग और सर्कुलर मोशन में हम क्लिनजिंग कर रहे हैं और फोरहेड से लेकर आईज़ और पूरा आपको क्या होता है कि हाथों को इस तरीके से घुमाना होता है कि हमारी जो फेस की स्किन है वो अपलिफ्ट होती जाए, ठीक है। तो कभी भी आप ये बात का ध्यान रखेंगे कि आपको फोरहेड से चिन की तरफ नहीं आना है, चिन से आपको अपने क्लाइंट के स्किन को उठाना है और फोरहेड तक जाना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और आपको जब लगे कि थोड़ा सा आपको ज़रूरत है पानी लेने की, तब आप क्लिनजिंग क्रीम में थोड़ा सा पानी ले सकते हैं। थोड़ा बस पानी थोड़ा सा ठंडा हो, उससे क्या होता है हमारे पोर्स की, जिनको ओपन पोर्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है वो भी सॉल्व होती है। तो इस तरीके से हम क्लीन करते हैं फेस को। और क्लिनजिंग का जो टाइम होता है वो करीब सिक्सटी सेकेंड तक आप आराम से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। जितने भी मेकअप होगा या फिर डर्ट होगी आपके क्लाइंट के स्किन पे वो रिमूव हो जाएगी। तो इस तरीके से हम लोगों ने क्लीन किया। उसके बाद आप इसको वाइप ऑफ कर लेंगे, अच्छे तरीके से निकाल लेंगे क्लिनजिंग क्रीम को फेस पर से। अच्छा, अब मैं आप लोगों को ना क्विकली ये बता दूं कि क्लिनजिंग क्रीम जो थी यहाँ इसमें नेचर्स की डायमंड वाली, इसमें हल्के हल्के से पार्टिकल्स है जैसे कि स्क्रब में रहते हैं, तो ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है और आपके स्किन पर से डेड स्किन को बिल्कुल अच्छे से रिमूव कर देता है। तो ये बहुत अच्छा पार्ट था नेचर्स की डायमंड की ये जो facial kit है इसमें। अब हम यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं डी टेन, जो कि है या इसमें स्टेप तो सेकंड नहीं है, लेकिन अगर आप जब भी डी टेन मास्क लगाएंगे अपने क्लाइंट के ऊपर तो इसको आप सेकंड स्टेप ही काउंट करेंगे। सो yes, हमने यहाँ पर डी टेन पैक अच्छे से निकाल कर और बहुत ही अच्छी सी लेयर लगा देंगे आप, जिससे कि आपकी क्लाइंट के स्किन पे जितनी भी टैनिंग होगी, सनबर्न होगा, वो रिमूव हो जाएगा। ये एक्स्ट्रा इसमें दिया हुआ है, ये स्टेप आप इंक्लूड भी कर सकते हैं इस फेशियल में, और अगर आप चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं, तो आपके ऊपर है, इट्स अप टू यू और आपके क्लाइंट के स्किन के ऊपर है। तो हमने एक ब्रश की हेल्प से बहुत अच्छे से डी टेन पैक को लगा दिया है और अब 10 मिनट तक ये डी टेन पैक क्लाइंट के स्किन पर रहेगा। और 10 मिनट के बाद आप कुछ इस तरीके से सर्कुलर मोशन में इस पहले अच्छे से मसाज करेंगे टैनिंग की सब जगह पर, जिस तरीके से हम you know massage करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से आपको सर्कुलर मोशन में हैंड्स का मूवमेंट करना है और उसके बाद आप वाइप ऑफ करेंगे। और ये जो जो थोड़ी सी देर, यानी कि आपको 60 सेकेंड अगेन जितनी जितनी देर हमने क्लिनजिंग में लगाई थी उतनी ही देर आपको यहाँ पर डी टेन पैक को रिमूव करने में लगानी है और अच्छे से मसाज करते हुए उसके बाद थोड़ी देर बाद आप एक मिनट के बाद इसको वाइप ऑफ कर देंगे। ओके, तो हम ऐसा क्यों करते हैं, ये एक क्वेश्चन हो सकता है आप लोगों के मन में हो कि अगर हम डी टेन को हम ऐसे भी तो पैक को रिमूव कर सकते थे, हम कर तो सकते हैं, लेकिन इससे क्या होता है और ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है आपके क्लाइंट के स्किन पे। अगर बहुत टैनिंग हो रही होगी तो और अच्छे से जब आप मसाज करते हुए इसको रिमूव करेंगे ना तो ये और अच्छे से उसका रिजल्ट देकर जाएगा। तो इस तरीके से करने से आपके क्लाइंट के चेहरे पे और ज़्यादा ग्लो आता है। तो आपको इस तरीके से उसके बाद आप जब एक मिनट से मसाज करने के बाद आप अगेन अच्छे से इसको रिमूव कर देंगे पूरे फेस पर से।
और अब बारी है हमारे सेकंड स्टेप की। सेकंड स्टेप अब इसके ऊपर लिखा रहता है जिस तरीके से आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये मैं आप लोगों के सामने ही आज यूज़ कर रही हूँ पूरा। और फिर से याद दिला दूँ कि अगर आपको ये नेचर्स का डायमंड की facial किट लेनी है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अभी तक जो हम लोगों ने स्टेप किए हैं उससे मुझे बहुत ज़्यादा विजिबल रिजल्ट है। आप लोग भी देख सकते हैं फेस पर इनका बिफोर कितना ब्लैक ब्लैक हो रहा था और हमने अभी सिर्फ क्लिनजिंग और डी टेन पैक लगाया है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा रिजल्ट है। सो यस गाइज, अब हमारा सेकंड है स्टेप।
तो जो सेकंड स्टेप है गाइज़, ये है आपकी मसाज क्रीम। और सबसे अच्छी बात पता है इसमें क्या है, इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है, बहुत हाइजीनिक पैकेजिंग है। मुझे वो वाले you know पसंद नहीं आते हैं जिसमें ना थोड़ा अपन को किसी चीज़ से जब हम निकालते हैं ना तो थोड़ा कहीं ना कहीं हैंड लग जाता है। या इसको आप अच्छे से ट्यूब के फॉर्म में है तो इसको आप अच्छे से बाउल में निकाल के और फिर यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज़, यहाँ पर हमने मसाज से स्टार्ट कर दी है। मसाज अगेन हम सर्कुलर मोशन से करेंगे, चिन से आपको अपलिफ्ट करते हुए जाना है और इस तरीके से आपको ऊपर की तरफ यानी कि आईब्रो की तरफ आना है, फोरहेड की तरफ, और आईज़ पे सर्कुलर मोशन से मसाज करनी है।
क्लाइंट के, कुछ क्लाइंट के एरिया पर यहाँ पर माउथ पर पिगमेंटेशन होता है, ब्लैकनेस होती है, तो आप एक फिंगर से इस तरीके से भी मसाज करेंगे बिल्कुल। और आपको बस याद रखना है जो मैंने आपको क्लिनजिंग के टाइम पर, स्टेप के टाइम पर याद दिलाया था कि आपको इस तरीके से अपलिफ्ट करना है और आपको इस तरीके से जॉ लाइन को शार्प करने के लिए आपको इस तरीके से अपलिफ्ट करते हुए और आइज़ के पास जाकर आपको जोड़ना होता है। तो ये चीज़ का, इन स्टेप्स का ध्यान रखेंगे। स्टेप्स हमेशा आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप किस तरीके से कर रहे हैं। आप ये भी चीज़ का ध्यान रखेंगे कि अगर आप पार्लर में हैं या आप किसी का फेशियल कर रहे हैं या क्लीनअप कर रहे हैं, आपके नेल्स कटे हुए होने चाहिए। अदरवाइज़ कभी ऐसा ना हो कि अगर आपके बड़े हैं नेल्स तो आपके क्लाइंट के स्किन पर लग जाए। और इसके अलावा आप हैंड्स पे भी जैसे कई बार गर्ल्स वगैरह हम लोग जो you know bangles वगैरह पहनते हैं वो भी ना पहने। अगर आप पहने हैं तो फेशियल के टाइम पर उतार दीजिए, उससे क्या होता है आवाज़ नहीं होती और नहीं तो हमेशा नहीं तो चूड़ियों की या कंगनों की जो आवाज़ होती है ना वो डिस्टर्ब करती है आपके क्लाइंट को। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों को वीडियो में बताती जाती हूँ। आप लोग इसको अपने पार्लर के काम में जब जोड़ेंगे ना तो इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे आप स्टेप्स देखिए गाइस और अच्छे से ध्यान से, और जो लोग लिखना चाहें वो लिख भी सकते हैं। और आप पॉज करके मेरे साथ इस वीडियो को साथ-साथ में आप किसी के ऊपर अगर कर रहे हो तो प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। कई लोग बहुत पूछते हैं कि दी हम प्रैक्टिस कैसे करें, तो गाइस देखो अगर आपके फैमिली में कोई भी है, आपकी मदर इन लॉ हैं या आपकी मम्मा हैं, पापा हैं, इवन आजकल तो लड़के भी बहुत ज़्यादा फेशियल कराते हैं। आप अपने हस्बैंड पे, अपने फ्रेंड पे या अपने कोई नहीं है घर पे तो आप पापा के ऊपर भी कर सकते हैं। अच्छा है कि उनका फेस भी क्लीन हो जाएगा, इसी बहाने आप सीख भी लेंगे। तो कई बार जब ये क्वेश्चन आता है तो मैं आप लोगों को बताती हूँ, तो मैंने सोचा कि वीडियो में भी आप लोगों को बता दूँ सो that आपकी हेल्प हो जाए। और आप याद रखिए कि अगर आपको ऐसा लगे कि क्रीम आपके क्लाइंट की स्किन बहुत ज़्यादा क्रीम मांग रही है तो आप क्रीम ले लें, क्योंकि ये जो नेचर्स की डायमंड की जो क्रीम है हल्की सी थोड़ी सी ड्राई है लगी मुझे, और ये बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो रही थी हमारे क्लाइंट के फेस पर, तो हम थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर भी कर रहे थे। और अगर आपको लगे तो आप दूसरी बार भी क्रीम ले सकते हैं। और नेचर्स की इस क्रीम जब भी हम यूज़ करते हैं तो आप इसमें पानी मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप आइस क्यूब भी यूज़ कर सकते हैं, बट अब ठंड का मौसम आ गया है इसलिए अभी हम नहीं कर रहे। हमने थोड़ी सी मसाज करने के बाद यहाँ पर स्टीम देना स्टार्ट करिए। जब भी आप स्टीम के साथ जब आप फेशियल दे रहे हैं और आप अगर स्टीम भी दे देते हैं तो इसका रिज़ल्ट ऑसम आ जाते हैं, क्योंकि जब आप मसाज कर रहे होते हैं तो ऑलरेडी आपके फेस के जो पोर्स होते हैं वो ओपन हो रहे होते हैं और इससे और ओपन हो जाते हैं। इससे अच्छी बात ये होती है कि जितनी भी अंदर यानी कि जो हमारी स्किन की लेयर्स हैं और स्किन के लेयर के अंदर आपके कुछ अगर पार्टिकल्स हैं, डस्ट है, तो वो भी अच्छे से रिमूव हो जाएंगे। तो इस बात पे ख़ास तौर पे ध्यान दीजिएगा, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छे होते हैं। और आपको यहाँ पर स्टीम केवल पाँच मिनट के लिए देनी है।
और आप करीब 10 मिनट तक यहाँ पर मसाज करेंगे और हम पूरी क्रीम को एब्जॉर्ब करा देंगे। यहाँ पर आपको क्रीम को रिमूव नहीं करना है। आप देख सकते हैं कि हमने पूरी क्रीम को अच्छे से एब्जॉर्ब करा लिया है। 10 मिनट तक आपको मसाज करनी होती है। और अब बारी है दोस्तों थर्ड स्टेप की, जो कि है फेस मास्क यानी कि फेस पैक। और हमने यहाँ पर अगेन इसको ट्यूब से निकाल लिया है और फिर इसके बाद हम एक ब्रश की हेल्प से मोटा मोटा पूरा फेस पर अच्छे से लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने लगा देंगे और इसके बाद हम इसको 10 मिनट के लिए अगेन छोड़ देंगे। और 10 मिनट के बाद मैं एक गीले टिश्यू से इसको इसको फेस पर से अच्छे से रिमूव कर देंगे हम। तो इस तरीके से ये पूरा फेशियल कंप्लीट होता है गाइस। और ये इसके बाद इसमें एक और दिया हुआ है सनस्क्रीन लोशन। जैसे अगर आपके क्लाइंट हैं तो आप सनस्क्रीन लोशन ज़रूर लगाएं। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा रिज़ल्ट है इस फेशियल का। और इसके स्टेप बाय स्टेप आप जाकर you know notes हैं वहाँ पे देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है notes का मैंने, और इसके अलावा प्रोडक्ट का भी मैंने लिंक प्रोवाइड किया हुआ है। सो गाइज़ ये बहुत ही इजी Natures का ब्राइटनिंग facial kit है, बहुत इजी तरीके से आप कर सकते होंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस को देखने के लिए और पार्लर के कोर्स को सीखने के लिए फ्री में ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। Thank you so very much for watching. और मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.